मुंबा इंडियंज और रोही शर्मा को लेके बहुत सारी बाते निकल के आई थी कि कैप्टेंशिप क्यों छीनी गई, क्या प्रॉब्लम हो गई थी तो एक जैरान करके एक X में एक सोचल मीडिया चलाते हैं उनका है जैरान उनके तरफ से एक बहुत लंबा चोड़ा एक स्टूरी आया कि कैसे उनके साथ ये पॉलिक्स की गई और कैसे उनको इस कैप्टेंशिप से हटाये गया अगर आप लोग इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और ऐसी ही वीडियो के लिए बेल नोटिफिकेशन दबाना न भूले ताकि मैं ऐसे जब वीडियो बनाओ आई पेल की टाइम में तो सबसे पहले आपके पास इसके पुरे नोटिफिकेशन आएं तो चलिए बात करते हैं रोहिश अर्मा और उसकी कैप्टेंशिक को लेके जो मुंबई इंडियन्स ने उनसे चीन ली तो बात ये 2024 की नहीं है ये बात साड़ होती है 2020 चलिए उससे पहले लिए आते है 2008 से सबसे पहले कैप्टें कौन थे मुंबई इंडियन्स के पाँच बार कैप्टें रहे सचिन रमेश देंदुलकर बहुत बड़ा नाम लेकिन एक बार भी उन्होंने आइपेल ट्रॉफी नहीं जीता ही जब से कैप्टें बने रोहिश अर्मा तब से हम लोग में पांच बार आइपेल ट्रॉफी जीत लिए तो मुंबई इंडियन्स में सब पासा का छोटा हो गया सचिन धंदुलकर साहब का यह पूरे स्टोरीज हैं यह मैं लगा रहा हूँ आपके साथ यह उन्होंने पूरे तत्थि के साथ बताया है उसके बाद 200 बनाया है सचिन धंदुलकर ने उनका भी रिकॉर्ड दो बार तोड़ा किसने रोहिष शर्मा ने तो मुंबई चाराजा और मुंबई दक किंग कहा जाने लगा आपके रोहिष शर्मा को इससे थोड़े से नाखुश हुए थे सचिन धंदुलकर साथ लेकिन अभी क्या कर ना 2021 में हुई ना 2022 में हुई कब हुई 2023 में जबकि रोहिष शर्मा नहीं चाहते थे कि अभी अरजुन तेंदुलकर डेब्यू करे और इसके लिए बहुत सारी बहस बार जी हुई है इंटरनल बहुत सारी चीज़े हुई है यह मैं अपने खुझ अपने तरफ से नहीं तो सूर्य कुमार यादव ने वोस दिन कैप्टेंशिप की थी जी हाँ उस दिन रोहिष शर्मा कैप्टें नहीं थी अगर आप सको गूल में जाके सच भी करोगे आपको मिल जाएगा उसके बाद सेशन देंगोल ने सोचा कि नहीं अगर उनको बड़ा बनना है मुंबई रासा दिखाएगा इसलिए वो 2022-2023 में वो गुजराट टाइटन से जाके उन्होंने कैप्टेंशिप की उसके बाद से कहने पे रिक्वेस्ट पे ही अमबानी ने उनको फिर से ले के आए हैं और उनको क्यूंकि हादिक पांडिया और रोही शर्मा की जाद अच्छी बनती हैं उन्होंने पूरी स्टोरी लिखी है कि कैसे रोही शर्मा के साथ पॉलिटिक फी गई और कैसे उनको कैप्टेंशिप से हटाएगी अगर आपको क्या रखता है क्या स्टोरी में कुछ भी तत्ती है कुछ भी फैक्ट है कमेंट करके जरूर बता है और ऐसी मज़ेदार व